जय गुरुजी, जय भोलेनाथ की। आज हम जानेंगे भगवान के दीपक की लो में एक से ज्यादा दो या तीन फूल बनने के क्या संकेत होते हैं और इससे भी ज्यादा फूल बनते हैं तो इसके क्या फायदे हैं और क्यों बनते हैं। आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नई नई जानकारी मिलती रहे और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ का जयकारा लगाइए। तो लीजिए आइए शुरू करते हैं। दीपक में फूल बनने पर पहले भी वीडियो बनाया था जिन्हें आप सबने बहुत पसंद किया। कुछ लोगों ने कमेंट्स करके कहा कि उनके दीपक में एक फूल बनता है, कुछ ने कहा दो बनते हैं और कुछ ने कहा कि तीन भी बनते हैं। तो इनके क्या संकेत हैं और क्या कारण है? जैसे कि हम सब अपनी अपनी श्रद्धा अनुसार अपनी अपनी भावना से अपने भगवान, अपने इष्ट देवी देवता को प्रसन्न करने के लिए पूजा अर्चना आराधना करते हैं। उनके निमित्त धूप दीपक जलाते हैं, उनको फूल आदि और भोग प्रसाद फल आदि अर्पित करते हैं। कुछ लोग उनको प्रसन्न करने के लिए सोमवार के भोलेनाथ के निमित्त, कुछ मंगलवार को हनुमान जी के निमित्त और कुछ लोग नवरात्रों में व्रत रखकर अपने इष्ट या देवी देवता को पसंद करने की कोशिश करते हैं। इसी तरह से जब भगवान भी जब हमारी आपकी भक्ति से प्रसन्न हो जाते हैं तो भक्त को किसी ना किसी रूप में अपना आशीर्वाद देते हैं और भक्त की जो इच्छा होती है पूरी हो जाएगी या पूरी होने वाली है उसके बारे में संकेत देते हैं। परंतु हम उन संकेतों को नजरअंदाज करते रहते हैं, हम उनको समझ ही नहीं पाते, हमें समझ ही नहीं आता कि वो चीजें क्या हैं। जैसे भगवान की तस्वीर से, मूर्ति से फूल का गिरना या मंदिर में पूजा अर्चना करते वक्त अपने आप टीका आपके मस्तक पर लग जाता है। कई बार माता की चुनरी अपने आप आपके ऊपर आकर गिर जाती है, भगवान के ऊपर रखा प्रसाद आपके हाथों पर गिर जाता है। इसी प्रकार के संकेत दीपक की लो में फूल का बनना भी भगवान हमें देते हैं। तो हम जानेंगे कि दीपक में एक फूल बन जाता है तो उसका क्या महत्व होता है, इसका क्या संकेत होता है। दीपक में जो फूल बनता है वो एक गुलाब की पंखुड़ी या हृदय की तरह बन जाता है। कभी-कभी पूरा गुलाब का फूल बन जाता है, कभी गणेश जी की आकृति। तो समझ जाइए कि एक फूल बना हुआ है। तो इसका क्या अर्थ होता है कि आपकी पूजा स्वीकार हो रही है, आपकी प्रार्थना स्वीकार हो रही है, आपके इष्ट या जिन भी देवी देवता के निमित्त आप पूजा अर्चना कर रहे हैं, व्रत रख रहे हैं, वे आपसे प्रसन्न हैं और वे आपके फूल के माध्यम से आशीर्वाद दे रहे हैं और वे कहीं ना कहीं आपकी भक्ति से, आपकी सेवा से, आपकी आराधना से प्रसन्न हैं। इसी तरह से आपके दीपक में दो फूल बन जाते हैं तो इसका क्या मतलब है?
तो एक तो गुलाब की पंखुड़ी बन गई और दूसरा जो फूल बनता है वो कभी-कभी दूसरी आकृति या कोई टोपीनुमा फूल बन सकता है। कभी डमरू जैसा बन सकता है, कभी त्रिशूल जैसी आकृति भी बन सकती है या कमल का फूल भी बन सकता है। तो इसका क्या अर्थ निकाला जाए? अगर आपके दीपक में भी दो फूल की आकृति बन जाती है तो इसका अर्थ होता है आपके इष्ट, आपके आराध्य देवी देवता तो आपसे प्रसन्न है ही, हो ही गए हैं। उनके साथ साथ माता लक्ष्मी भी आप पर प्रसन्न है और माँ लक्ष्मी शीघ्र ही आपकी आर्थिक समस्या, धन संबंधी समस्या को दूर करने वाली हैं और शीघ्र ही आपके घर में लक्ष्मी आने के सारे रास्ते खुलने वाले हैं। शीघ्र ही आपको धन की प्राप्ति होने वाली है। कोई अवसर या कोई रास्ता बनने वाला है। आपकी जो आर्थिक समस्याएं जीवन में चल रही हैं उनका अंत होने वाला है। आपकी जो आर्थिक समस्याएं जिनकी वजह से आप परेशान हैं या कुछ लोग नौकरी पाने या तरक्की को लेकर हमें तरक्की नहीं मिल रही, तो आपकी समस्या का समाधान होने वाला है। अगर आपके दीपक में दो फूल या दो पंखुड़ियां बनती हैं तो भगवान हमें संकेत दे देते हैं। तो आपको भी चाहिए जैसे कोई अवसर मिले, नौकरी का हो या व्यापार का, उसे छोड़ना नहीं, कर्म करना है। भगवान संकेत दे रहे हैं, अवसर हाथ से ना निकलने दें। भगवान आपके साथ हैं। फूल बनने का अर्थ यह ना लगाइए कि बिना कर्म के आपको सब कुछ मिल जाएगा। वो आपको बता रहे हैं कि आपको सफलता अवश्य मिलेगी, पर आपको कर्म करना पड़ेगा। इसी तरह से अगर आपके दीपक में दो से अधिक फूल बनते हैं तो इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि आपके इष्ट, आपके आराध्य के साथ साथ माँ लक्ष्मी की कृपा तो आप पर है ही और वे आपकी पूजा से, भक्ति से संतुष्ट हैं, पूजा स्वीकार कर ही रहे हैं, पर उनके साथ साथ आपके गुरु, आपके पितर भी आप पर प्रसन्न हैं। क्योंकि जब हम अच्छे कर्म करते हैं, भगवान की पूजा भक्ति करते हैं, तो हमारे पितर भी संतुष्ट होते हैं, हमारे गुरु भी प्रसन्न होते हैं और हमारी पूजा भक्ति से हमारे पितरों का भी उद्धार होता है। और साथ ही साथ हमारी जो मनोकामना, जिस मनोरथ से हम भगवान की पूजा अर्चना कर रहे हैं, वो भगवान ने सुन ली है, आपको आशीर्वाद दे दिया है। आपकी जो समस्याएं हैं उनका धीरे धीरे अंत हो जाएगा, आपके कष्ट दूर होने वाले हैं, आपके घर में सुख समृद्धि आने वाली है। तो ये सारे संकेत मिलते हैं कि दीपक में एक से अधिक फूल बनने के। आशा है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय गुरु जी, जय भोलेनाथ की।